साथियों, excel में आपने डेटा क्लीनिंग के बहुत सारे वीडियो देखे होंगे और आपने डेटा भी बहुत सारा देखा होगा कि किस किस प्रकार से डेटा हमको मिल सकता है, हमने किस प्रकार उसको क्लीन करा रहा है। लेकिन आज मैं जो आपको डेटा दिखाने वाला हूँ ये वाकई में एक हेडेक भरा डेटा है। एक बार इसका सैंपल देखते हैं कि इसमें हमने क्लीन क्या कराना है और डेटा किस प्रकार का हमको मिला है। तो इधर देखिए, ये जो डेटा है मेरे पास, ये online एक सर्वर से उठाया डेटा है। इसके अंदर बहुत सारी एरर है और ये डेटा कम से कम भी आप देखोगे यहाँ पे मेरे पास लगभग यहाँ पे 36 कॉलम है और 400 से अबाउ रो है यहाँ। बहुत बड़ा डेटा है, लेकिन इसमें हमने क्लीनिंग क्या करनी है। देखिए, इतने ज़्यादा बड़े डेटा में बहुत ज़्यादा क्लीनिंग का काम है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है वो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको। जो मैंने इस कॉलम को देखो कलर किया हुआ है ना, प्रोजेक्ट कोड को कलर किया हुआ है, इसमें क्या क्लीनिंग करनी है, क्लाइंट की रिक्वायरमेंट क्या है। यहाँ पे यहाँ पे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है कि यहाँ पे जो आपको नंबर नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे देखो, गौर से देखो नंबर्स को, ये दो नंबर है, है ना, कोमा से डिवाइड किया हुआ है, दोनों सेम नंबर है। यहाँ भी दोनों सेम नंबर है, यहाँ पे लगभग सारे ही सेम नंबर है। इस प्रकार से कुछ नंबर अलग हैं, जैसे यहाँ पे तीसरा नंबर अलग है, दो नंबर सेम है। इसके अलावा आप और भी नीचे जाकर देखोगे तो यहाँ पे जो कुछ सिंगल नंबर्स भी हैं, तो देखो यहाँ पे सिंगल नंबर्स भी हैं, ये रहा सिंगल नंबर है, सिंगल नंबर है, कहीं पे ब्लैंक भी है। और ये लगभग आपको सेम डिजिट दिख रही होगी, इसकी लेंथ बराबर दिख रही है, लेकिन लेंथ भी बराबर नहीं है, कहीं पे ये लेंथ कम ज़्यादा भी है, कहीं पे कम है, कहीं पे ज़्यादा है। मैं दिखाता हूँ अभी आपको, आप पूरे डेटा को देखना, काफ़ी बड़ा डेटा है। यहाँ पे देखिए ये नंबर डिजिट देखिए कोमा तक है ना, इसमें ज़्यादा नंबर है। इस नंबर में देखिए इसमें कम नंबर है, लगभग सभी में कोमा सेपरेटर तक सात सात डिजिट है, seven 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 है ना, यहाँ भी सेवन है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे टेन डिजिट दिख रही है मेरे को और यहाँ पे मेरे को सिक्स डिजिट नज़र आ रही है। तो ये डेटा काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो गया। अभी देखिए, अभी से इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं हुआ है, मैं और भी दिखाता हूँ। यहाँ पे इधर देखिए, मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, यहाँ पे दो नंबर है ना, कोमा के बाद एक नंबर और है, लेकिन फॉर्मूला बार में देखिए एक ही नंबर नज़र आ रहा है। यहाँ पे देखिए एक ही नंबर नज़र आ रहा है, यहाँ भी देखिए एक ही नंबर नज़र आ रहा है। तो आपने डेटा देख लिया। अब यहाँ पे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट क्या है, क्लाइंट की अलग-अलग रिक्वायरमेंट हो सकती है जो सारी हम यहाँ पे सोल्व करेंगे। पहली रिक्वायरमेंट ये है क्लाइंट की कि यहाँ से उसको सिर्फ यूनिक नंबर ही अलग करने हैं। अब यहाँ पे दोनों सेम है तो एक ही नंबर रह जाए, दूसरा हट जाए। जहाँ पे चार नंबर है, अगर चारों सेम है तो एक ही डिजिट रह जाए, बाकी तीन हट जाए, या फिर जो यूनिक है उनमें से वो रह जाए और डुप्लीकेट वाली हट जाए। और जहाँ पे सिंगल नंबर है वो तो सिंगल रह ही जाए, जैसे सिंगल है तो सिंगल रह ही जाए। तो इस स्थिति में अब आप सोचिए कि आप कैसे सोल्व करेंगे इसको।
दूसरी रिक्वायरमेंट क्या है कि उसको पहले वाली डिजिट तो चाहिए ही चाहिए, साथ में दूसरी डिजिट यदि डुप्लीकेट है तो डुप्लीकेट आ जाए या फिर यूनिक है तो यूनिक वाली आ जाए, उसको दो डिजिट चाहिए। तो दो रिक्वायरमेंट होगी। तो सबसे बड़ी बात आ गई हमारे पास कि इस डेटा को हम कैसे क्लीन करेंगे। सिंपल सा हमने यहाँ पे लॉजिक यूज़ करना है कि हमने लेफ़्ट के उठा लेने, कोमा से लेफ़्ट के और कोमा से मिड के भी उठाने। लेकिन यहाँ पे देखिए मिड का लेफ़्ट का हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं। मैं यहाँ पे एक कॉलम इंसर्ट कराता हूँ और इधर हम फॉर्मूला यूज़ करें सीधा सीधा लेफ़्ट का फॉर्मूला, और इसमें से हमने लेफ़्ट उठाना है। कितने लेफ़्ट उठाने भाई? पहली हमने यहाँ पे सात डिजिट ही उठानी है, पहली सात है ना, सात ही नंबर है, हम सात यहाँ पे डालेंगे, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस कराएंगे तो यहाँ पे देखो इसने सात उठाए। यदि मैं यहाँ पे दस डिजिट कर देता हूँ या ग्यारह कर देता हूँ, देखो सात के बाद एक कोमा आठ और दो, ये दस डिजिट मैं डालता हूँ, तब देखो आप क्या बनेगा। यहाँ पे मैं यहाँ पे सेवन की बजाय टेन करता हूँ, एंटर प्रेस करेंगे तो अब देखो यहाँ पे क्या आना था, यहाँ पे पहला नंबर कोमा दो नंबर आने थे वन वन, है ना, जबकि ये किसी में भी नहीं आएंगे। तो यहाँ पे लेफ्ट और मिड का भी फॉर्मूला फेल हो सकता है, जबकि हमने काम उसी से करना है। क्यों फेल हो रहा है ये? क्योंकि यहाँ पे ये देखो लेंथ हमारे यहाँ पे एक दिख रही है लाइन, लेकिन यहाँ पे फॉर्मूला बार में देखो अलग अलग है। अब फॉर्मूला बार को मैं यहाँ से बढ़ाता हूँ, अब देखो यहाँ पे सारे नंबर नज़र आ रहे हैं। अब समझ में आया क्या हो रहा है यहाँ पे। फॉर्मूला बार को मैं वापस से कम करा देता हूँ। यहाँ पे ये डेटा इस प्रकार से उठा रहा है, देखो यहाँ पे एडिट करके देखो, है ना, ये लाइन ब्रेक है प्रत्येक सेल के अंदर, और लाइन ब्रेक प्रत्येक सेल में कैसे की जाती है, यहाँ पे मान लीजिए मैं यहाँ पे नंबर लिखता हूँ 45 और ऑल्ट के साथ एंटर प्रेस करेंगे तो देखो सेकंड लाइन में जा रहा है। फिर दूसरा नंबर डालते हैं ऑल्ट एंटर, फिर तीसरा नंबर डालते हैं ऑल्ट एंटर और फाइनली एंटर। तो देखो ये डेटा इस प्रकार से उठाया है सर्वर से। तो सबसे पहले तो हमने यही क्लियर करना पड़ेगा कि जितने भी यहाँ पे एक्स्ट्रा एंटर प्रेस किए लाइन ब्रेक है, सबसे पहले तो हमको लाइन ब्रेक हटाना पड़ेगा। फिर हमने नंबर उठाने हैं, तो काफ़ी टिपिकल काम हो रहा है, सोच के देखो कितना टिपिकल हो रहा है, किस प्रकार सोल्व करें इसको। अब इस डेटा को देख करके थोड़ी सी तो टेंशन आपके पास आ गई होगी, यार वाकई में काफ़ी टिपिकल डेटा है, किस प्रकार करेंगे। बिल्कुल आसान है, सिंपल तरीके से हम करेंगे इस डेटा को क्लीन। सिर्फ इस वीडियो में अंत तक बने रहें और हम जो बताने वाले हैं उसको थोड़ा सा फॉलो कर लें। तो नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer gyan guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं।
तो चलिए सॉल्व कराते हैं। सिर्फ हमने इसी को ही सॉल्व कराना है, बाकी क्लीनिंग तो बाद की बात है, यही सॉल्व कराएंगे। इस प्रकार का यदि आपके पास डेटा आता है और आपने क्लीनिंग करनी है, जो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है जो मैंने बताई है उसी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना। हम यहाँ से फर्स्ट डिजिट भी उठाएंगे, दो डिजिट भी उठाएंगे, एक फर्स्ट वाली और दूसरी यूनिक वैल्यू। तो देखिए सबसे पहले तो हम इस डेटा को क्लीन कर लेते हैं, है ना। जितना भी हमारे पास यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लाइन है वो लाइन ब्रेक हटा लेते हैं। तो उसके लिए सिंपली हम करेंगे equal to clean, bracket start करेंगे, सेल एड्रेस डालेंगे और एंटर प्रेस करा देंगे। अब यहाँ पे देखो हम आते हैं, देखो ये फंक्शन है फ़िलहाल, इसको हम लास्ट तक ड्रैग करा देंगे जितने भी हमारे पास कॉलम्स हैं। ये मैं कॉलम कह रहा हूँ, जितनी हमारे पास नीचे रो था वहाँ तक हमने इसको फिल करा दिया। इसको कराएंगे कंट्रोल सी कॉपी और इसी डेटा पे हम इसको पेस्ट करा देंगे क्योंकि ये हमने क्लीन कराना है। तो यहाँ पे आएंगे, राइट क्लिक यूज़ करेंगे यहाँ पे और करेंगे हम पेस्ट स्पेशल और वैल्यू ओके, राइट। अब इसकी ज़रूरत नहीं है, ये सारा हम बेशक से डिलीट करा सकते हैं। तो इनको सभी को मैं डिलीट करा देता हूँ, डिलीट कराएंगे। अब देखो यहाँ पे हमारे पास ऊपर फॉर्मूला बार में देखो पूरी डिजिट आ रही है, ये एक ही लाइन में सारा डेटा हमारा आ चुका है, यहाँ से लाइन ब्रेक हट चुके हैं। अब पूरी तरह से मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँगा, क्लीन करके तो मैं दिखा दूंगा फंक्शन लगा के, ज़्यादा बड़े फंक्शन भी नहीं है, सिर्फ हमने लेफ्ट मिड का यूज़ करना है और इफ़ की स्टेटमेंट देनी है, लेकिन समझ में आना चाहिए कि कैसे। देखो अब हम यहाँ पे करते हैं लेफ्ट, और लेफ्ट हमने इसका लेफ्ट उठाना है, कितने उठाने हैं हमने सात डिजिट उठानी है, तो सिंपल हमारे पास सात डिजिट आ जाएंगी कंप्लीट। लेकिन कहाँ पे नहीं आएंगी, जहाँ भी हमारे पास एक डिजिट एक्स्ट्रा रहेगी। मैं यहाँ पे किसी की भी एक डिजिट एक्स्ट्रा कर लेता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए इसको हटा के मैं इधर टू वन दो डिजिट और मैंने डाल दी, राइट। वापस से इसको हम लेफ्ट से अलाइन करा लेते हैं। देखो सात डिजिट हमारी कोमा से इधर की सात बन रही है, लेकिन जहाँ पे हमारे पास करेक्टर ज़्यादा हो गए वहाँ पे ये सात डिजिट ही उठाएगा, बाकी पूरा ये नंबर नहीं उठाएगा, या फिर जहाँ पे कम है वहाँ पे कोमा भी उठा लेगा। आ रही है ना दिक्कत ये। इस दिक्कत को मिटाने के लिए हम लेफ्ट के फंक्शन में फाइंड का जोड़ दें। देखो फाइंड क्या काम करता है, फाइंड को समझ लेते हैं। मैं करता हूँ इक्वल फाइंड। फाइंड हमको उस करेक्टर की प्लेस वैल्यू बताता है। हमने किस करेक्टर की प्लेस वैल्यू देखनी है, हमने यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास कोमा है, स्पेस हो सकते हैं, कोई डैश हो सकता है, कोई अदर सिंबल हो सकता है बीच में, हम उसकी प्लेस वैल्यू निकाल लें। पहले प्लेस वैल्यू हमने फर्स्ट कोमा की निकालनी है, तो क्या हमने करना है फाइंड, यहाँ पे इन्वर्टेड कोमाज के अंदर हमने डाला वो टेक्स्ट जिसको हमने फाइंड करना है, कहाँ पे, यहाँ पे फाइंड कराना है, और एंटर प्रेस कराएंगे तो देखो ये कह रहा है आठ, यानी कि जो कोमा की फर्स्ट कोमा की प्लेस वैल्यू है वो आठ है। सबकी प्लेस वैल्यू निकल जाएगी। यहाँ से हम यहाँ तक प्लेस वैल्यू निकाल लेंगे सभी की, बल्कि और नीचे तक ले लेते हैं। देखो यहाँ पे प्लेस वैल्यू नहीं आई, ये वैल्यू एरर आ गई है, तो इसके अंदर हम कोमा लगाते हैं तो प्लेस वैल्यू इसकी भी आ गई टेन। तो इस प्लेस वैल्यू तक लेफ्ट के उठाए, अगर कोमा आठवें नंबर पे है तो आठ नंबर से पहले के, कोमा दसवें नंबर पे है तो दस नंबर से पहले के, और यदि कोमा छः नंबर पे है तो छः से पहले के। तब हम इसके अंदर ऐड करा देंगे लेफ्ट का, हम करेंगे लेफ्ट, किसका लेफ्ट, इसका लेफ्ट, कोमा कितने, उसकी जगह हमने फाइंड का फंक्शन लगा दिया, ब्रैकेट क्लोज करा के एंटर प्रेस कराएंगे तो यहाँ पे देखो साथ में कोमा भी उठा रहा है, यानी कि एक डिजिट फालतू उठा रहा है, कोई कोमा तो इसने फाइंड किया है, आठ नंबर पे तो आठ उठाएगा, हमको तो कोमा से पहले तक के चाहिए ना। फिर क्या करें, एक डिजिट हम यहाँ पे माइनस करा देंगे, माइनस वन, ये कहाँ पे हो गया, अंदर घुस गया, यहाँ पे हम कराएंगे माइनस वन और ब्रैकेट क्लोज एंटर। देखो आ गई पूरी डिजिट, नीचे तक खींच के देखते हैं, देखो सभी के नंबर, इसके भी पूरे के पूरे नंबर उठा लिए कोमा से पहले पहले के। क्लियर हो गया यहाँ तक का काम, हमने लेफ्ट के सारे ले लिए। अब हमने सेकंड डिजिट भी लेनी है, तब सेकंड डिजिट भी ले लेंगे। यहाँ पे मैं एक कॉलम और इंसर्ट करा लेता हूँ, ये मैं आपको समझाने के लिए करवा रहा हूँ, कॉलम इंसर्ट अलग-अलग करके पार्ट्स में समझा रहा हूँ। सेकंड डिजिट के लिए हमको देखो लेफ्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि लेफ्ट से पता नहीं कितना लेगा और ना ही राइट से हम कर सकते, तो इसके लिए हम मिड का यूज़ करेंगे। हम करेंगे इक्वल टू मिड। पहले मिड को देखें, मिड क्या काम करता है। टेक्स्ट हमने दिया मिड का, कोमा यूज़ किया, स्टार्ट नंबर कहाँ से कहाँ तक हमने इस फर्स्ट कोमा के बाद के उठाने, तब ये फर्स्ट कोमा आठ नंबर पे है तो हमने नौ नंबर से उठाने हैं, है ना, तो हम यहाँ पे करेंगे नौ, कोमा कितने उठाने हैं, सात ही डिजिट है इसके अंदर, तो सेवन, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। ये सेकंड वाले नंबर उठा लेगा, यहाँ पे एग्जैक्ट उठा लेगा सभी के, कोई दिक्कत ही नहीं है, नहीं है ना। यहाँ पे दिक्कत आती है, देखो यहाँ पे नौवीं डिजिट ये वन आ रहा है, वन और कोमा इसने उठा लिए, हमको तो ये नहीं चाहिए ना। अगर सेकंड नंबर नहीं है तो यहाँ पे ब्लैंक ही आ जाए, या फिर एक ही नंबर है तो एक ही नंबर आए यहाँ पे, वो मैं आगे बताता हूँ। अभी पहले यहाँ पे हमको ब्लैंक चाहिए, क्योंकि एक नंबर तो यहाँ पे आ ही गया, इससे सेकंड नंबर यहाँ से आ रहा है।
तो ये हमको नहीं चाहिए वन और कोमा। तब सेम टू सेम हम वही यूज़ करेंगे फाइंड का। हमने कहाँ से फाइंड करना है, उसके लिए नो नंबर को हमने हटाने, नो नंबर से नहीं गिनना है हमने, हमने गिनना है फाइंड से। कहाँ से फाइंड करें, पहले तो कोमा को फाइंड करें और कहाँ से, इसमें से फाइंड करें, ब्रैकेट क्लोज। कोमा की पोजीशन पता चल, चल गई इसको, तो उसके बाद से ही उठाएगा। लेकिन इसमें भी हमारा एक देखो फर्स्ट में कोमा आ रहा है। अब जब हमने लेफ्ट वाले में माइनस वन किया था तो यहाँ पे हम करेंगे प्लस वन और एंटर प्रेस करा देंगे, नंबर पूरे के पूरे आ जाएंगे। क्लियर। अब हम इन दोनों को कंबाइन करा दें तो इस फंक्शन को हम एज it is यहाँ से कराएंगे कॉपी, कंट्रोल सी, और इसके अंदर हम पेस्ट करा दें तो यहाँ पे आएंगे इस फंक्शन के अंदर, इसमें नहीं इसमें आएंगे, और यहाँ पे कॉन्कैटिनेट का साइन यूज़ करेंगे एंड पेस्ट और एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे देखो दोनों नंबर आ गए। बीच में कोमा चाहिए हमको सेपरेटर के लिए, तो कोमा भी हम यहाँ पे कॉन्कैटिनेट करा देंगे। उसके लिए एंड के साइन के ऊपर हमने एंड यहाँ पे लगाया है, तो इधर हम करेंगे डबल कोट्स के अंदर कोमा और फिर से डबल कोट और एंड, बस। तो यहाँ दो थे, दोनों आ गए। जहाँ पे तीन होंगे या चार होंगे वहाँ भी दो आ जाएंगे, और जहाँ पे एक होगा वहाँ पे एक आ गया। तो यहाँ पे हमारे तीन काम निपट गए। यदि क्लाइंट की रिक्वायरमेंट हो कि सिर्फ फर्स्ट नंबर ही चाहिए तो हम फर्स्ट नंबर ले लिया था, सेकंड नंबर चाहिए तो सेकंड नंबर हमने ले लिया, या फिर फर्स्ट और सेकंड नंबर यहाँ पे चाहिए तो हमने दोनों को कॉन्केट कर दिया। लेकिन रिक्वायरमेंट अब और भी थोड़ी सी टिपिकल है कि देखो फर्स्ट सेकंड नंबर लगभग एक जैसे हैं, कई बार यूनिक नंबर आ रहे हैं, यूनिक नंबर यदि यहाँ पे नहीं है तीसरे नंबर पे जाके यूनिक आ रहे हैं, चौथा फिर सेम आ रहा है डुप्लीकेट। तो हमको यूनिक नंबर चाहिए, पहला नंबर तो हमको ये चाहिए चाहिए, फिर उसके बाद हमको तीसरा नंबर चाहिए यूनिक वाला, सेकंड वाला नहीं चाहिए। यानी कि जहाँ भी तीसरी डिजिट यूनिक है तो वो तीसरी डिजिट आ जाए उन दो नंबर्स में, दूसरा ये वाला ना आए। अगर तीसरी डिजिट नहीं है तो ये दोनों आ जाए, यानी कि चाहिए दो नंबर ही, लेकिन दूसरा नंबर वो चाहिए जो यूनिक हो, तीसरे नंबर पे यहाँ पे जो है वो यूनिक है। फिर हम कैसे यूज़ करेंगे, यहाँ से हमारा मिड का काम ख़त्म हो गया, हम यहाँ से मिड के काम को हटाते हैं। अब देखिए तीन डिजिट लेने से पहले एक रिक्वायरमेंट और भी है कि जहाँ भी एक डिजिट है वो आए, या फिर जहाँ पे दो डिजिट हो गई या तीन हो गई तो वहाँ पे सेकंड वाली आ जाए।
है ना। इस तरह की रिक्वायरमेंट भी हो सकती है क्योंकि दूसरी वाली यूनिक हो सकती है। तब इसी फॉर्मूले में चेंज करा लेंगे। क्या करा लेंगे, जहाँ पे हमने कॉन्कैटेनेट किया था ये कॉन्कैटेनेट नहीं करेंगे हम, हम यहाँ पे इफ़ की स्टेटमेंट देंगे कि भाई यहाँ पे सिंगल डिजिट है, एक ही नंबर है, तो कोमा से पहले के जितने हैं वो आ जाए, वरना कोमा के बाद के आ जाए, है ना। हमको एक ही डिजिट चाहिए, लेकिन कौन सी चाहिए, जहाँ पे सिंगल नंबर है तो वो आ जाए, वरना सेकंड वाला आ जाए। तो जहाँ पे वरना का काम आ गया तो इफ़ का यूज़ करेंगे। इस फाइल को मैं थोड़ा सा जूम करा लेता हूँ तो आपको अच्छे से क्लियर से नज़र आ जाएगा, फॉर्मूला भी बड़ा बड़ा दिखेगा यहाँ पे, राइट। देखो इसी फॉर्मूले में आएंगे हम। मैं यहाँ पे करता हूँ एफ टू प्रेस और स्टार्टिंग में हम करेंगे इफ़, भाई यदि क्या हो, पहले इस वाले फॉर्मूले को भूल जाएं, अभी सिर्फ इफ़ के ऊपर ध्यान दें जो मैं कर रहा हूँ कि यदि ये वाला टेक्स्ट के टू हमारा ये, इसकी लेंथ बराबर हो, कितनी लेंथ, क्योंकि पहले नंबर की लेंथ देखो अलग-अलग हो सकती है, तो इसकी लेंथ यदि बराबर है कोमा तक जहाँ तक जितने भी है तो सिर्फ वो आ जाए, यदि इसकी लेंथ कोमा के बाद भी है तो सेकंड वाला आ जाए। ये चीज़ हमने यूज़ करनी है। तो इफ़ के टू सिंपल नहीं लेंगे के टू को, हम यहाँ पे के टू की लेंथ लेंगे। इफ़ लेन के टू इसकी लेंथ बराबर हो किसके, फाइंड, सेम हमने कोमा को फाइंड कराना है, कहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कोमा को फाइंड कराएंगे और कोमा तक जितने करेक्टर होंगे वहाँ तक ये फाइंड कर ले कि कितने करेक्टर हैं, उसके बराबर इसकी लेंथ आती है, तब हमारा क्या आ जाए, तब हमारा ये लेफ्ट का फॉर्मूला चल जाए, राइट। यदि ये यहाँ पे लेंथ हमारी ट्रू हुई तो लेफ्ट चल जाए, फॉल्स हुई तो हमारा मिड का चल जाए। यहाँ से कॉन्कैटेनेट साइन को हम हटा देंगे अब, क्योंकि इसकी ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे कोमा यूज़ करेंगे और मिड का चल जाए, इफ़ की ब्रैकेट क्लोज करा देंगे, एंटर प्रेस करा देंगे। देखो एक डिजिट आई, कौन सी आई, लेफ्ट की आई, सभी की लेफ्ट की आएगी जहाँ भी एक करेक्टर होगा, वरना सेकंड डिजिट आएगी। अब कैसे पहचाने कि यहाँ पे दो हैं तो सेकंड आई है। देखो यहाँ पे हम कोई भी चेंजमेंट करा के देखते हैं, मैं यहाँ पे टू कराता हूँ, देखो यहाँ पे सेकंड डिजिट आई है ना, क्यों, क्या, क्योंकि यहाँ पे दो डिजिट है, तो हमने क्या कहा यहाँ पे, यदि यहाँ पे दो है तो सेकंड वाली आ जाए, वरना फर्स्ट वाली, तो भाई आई आ जाए। जहाँ तक भी हम देखें नीचे एक ही डिजिट है तो एक तो हमने लेनी लेनी है, यदि जहाँ पे दो है तो सेकंड वाली आ जाए। दूसरा हमारा काम क्लियर। तीसरा हमको यही चाहिए कि भाई एक तो पहली वाली आ जाए, या फिर जहाँ पे यूनिक हो, दूसरी यूनिक नहीं दिख रही हमको कहीं भी, तो तीसरी यूनिक है तो फिर तीसरी आ जाए।
फिर देखिए थोड़ा सा हम स्टेटमेंट में चेंज करेंगे, हम इफ़ को नेस्टेड करेंगे, एक ही फोर लगाएंगे। इसी फॉर्मूले को बिल्कुल स्टार्टिंग से लगाते हैं, इक्वल टू इफ़ हमने ऐसे ही किया था कि लेन, आपको रटवा दूंगा मैं ये फॉर्मूला अभी देख लेना। इसके बाद एक रिक्वायरमेंट और बचेगी कि क्लाइंट की एक और किस प्रकार की रिक्वायरमेंट हो सकती है, वो भी हम इसी फंक्शन से सोल्व करेंगे कि लेंथ हमारी इसकी किसके बराबर हो, equal to find, same to same use कर रहे हैं, कोमा इसके बराबर हो, फाइंड की ब्रैकेट क्लोज। देन क्या आ जाए हमारा, वही लेफ्ट का फंक्शन आ जाए और लेफ्ट हमने इसका लेना है, कोमा कितने फाइंड, वही हम फाइंड करेंगे। कहाँ पे, यहाँ पे पूरी लेंथ हमारी आ गई। लेफ्ट का हमारा काम हो गया, लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा चेंजमेंट होगा। देखो क्या चेंजमेंट होगा, अब हमको सेकंड नहीं चाहिए, हमको थर्ड वाला चाहिए। तो अब हमको पोजीशन भी सेकंड कोमा की ढूंढनी है, ना कि फर्स्ट कोमा की। तब हम एक बार और यूज़ करेंगे कोमा इफ सेम पहले वाले को इसी वाले को हमने फिर से लेंथ निकालनी है। इस बार हम लेंथ कैसे निकालेंगे, हमने लेंथ निकालनी है किसकी, इसकी। ये किसके बराबर हो, ये हो फाइंड, कोमा तो फाइंड हो वहाँ पे, लेकिन पहले वाला कोमा नहीं, दूसरे वाला कोमा फाइंड होगा इसमें से। तो एक ऑप्शनल होता है यहाँ पे विद इन टेक्स्ट के बाद देखो स्टार्ट नंबर कहाँ से स्टार्ट करना है भाई, हम यहाँ पे ये लगभग आठवें नंबर पे है, तो हम नौ दस नंबर के बाद से जो भी कोमा नेक्स्ट आएगा वो नेक्स्ट कोमा ही तो होगा। तो हम यहाँ पे करके कोमा करके टेन कर देते हैं कि दस के बाद जो कोमा इसको मिले वहाँ तक फाइंड करे, इसके बराबर हो तब, तब हम मिड का फंक्शन यहाँ पे चिपका देंगे। सिर्फ इतना ही तो चेंज करना है। पहले तो हमने फर्स्ट कोमा को फाइंड किया था, लेकिन अब हमने सेकंड कोमा को फाइंड करना है, तो वहाँ से मिड ले लेगा, ना कि इसको उठाएगा, वो तीसरा नंबर उठाएगा। मिड हमने उठाना है इसका के टू का। आप फॉर्मूला बार में फॉर्मूला देख सकते हैं, यहाँ पे ज़्यादा चला जाता है तो वही यहाँ पे फाइंड कोमा फाइंड किया और कोमा किसके अंदर, इसके अंदर, ब्रैकेट क्लोज प्लस वन एक जोड़ देना है ताकि वहाँ के फर्स्ट स्टार्टिंग में कोमा नज़र ना आए। और कितने उठाने हैं यहाँ पे हमने कितने नहीं उठाए मिड के अंदर, ये हमने गलत कर दिया। यहाँ पे के टू में से कोमा सात नंबर, सात डिजिट उठा ले प्लस वन। तो अब क्या हो गया, यहाँ पे दस नंबर से इसने काउंट किया, सेकंड कोमा से तीसरी डिजिट उठा ली, और जहाँ पे तीसरी डिजिट ना हो तब तब भाई ये सेकंड वाली उठा ले। ये हमने गलत लगा दिया यहाँ पे, ये गलत लगा दिया यहाँ पे, तो हमने ब्रैकेट क्लोज करानी है। अब करेंगे plus one comma seven, right. इस इफ़ की ब्रैकेट क्लोज, और अब हम यूज़ करेंगे फॉल्स की स्टेटमेंट, जो हमारा पहला इफ़ था, वरना भाई क्या आ जाए, वरना हमारा सेकंड नंबर आ जाए मिड। वही फॉर्मूला तो यहाँ से आप कॉपी करा सकते हैं, एज इट इज़ फॉर्मूला जाएगा। किसका मिड, इसी का mid, comma find bracket start comma use करेंगे। कोमा हमने स्टार्टिंग से पहले वाले कोमा फाइंड करना है, वरना इसके अंदर, किसके अंदर, इसके अंदर पहला नहीं दूसरा कोमा, पहला तो हमने यहाँ पे ले लिया, ये रहा, ये आ गया पहला हमारे पास, तो यहाँ पे हम करेंगे दूसरा कोमा, टेन यहाँ पे पास करेंगे, प्लस वन करेंगे, कोमा सात डिजिट उठा लेंगे। मिड की ब्रैकेट क्लोज, इफ की क्लोज, दूसरे इफ की क्लोज। सिंपल फंक्शन था, एक बार फिर से समझा देता हूँ इसी को। सबसे पहले हमने किया इफ लेंथ, हमने इसकी लेंथ निकालनी है के टू की, जो लेंथ इसकी है बराबर किसके बराबर फाइंड करेंगे पहले कोमा को, उस कोमा तक जितने भी नंबर हैं उसकी जो पोजीशन है कोमा की वहाँ तक इसकी लेंथ, के टू की लेंथ वहाँ तक यदि बराबर है, कितना आया फाइंड के अंदर आठ आया, यदि यहाँ तक आठ है इसकी लेंथ तो हमारा लेफ्ट के करेक्टर उठा ले सात, तो लेफ्ट के सात तो है नहीं फिक्स, तो हमने यहाँ भी फाइंड का यूज़ कर लिया, तो कोमा को फाइंड करे और उससे पहले के उठा ले, लेफ्ट के उठ गए। फिर से हमने इफ स्टार्ट किया कि यदि लेंथ इसकी यहाँ से और यहाँ तक दूसरे कोमा तक है, है ना, दूसरे कोमा तक जितनी भी लेंथ है उसके बराबर है, तब हम मिड का यूज़ करेंगे और मिड के अंदर हम उठाएंगे यहाँ पे दूसरी डिजिट, वरना तीसरी डिजिट हमारी यहाँ से काउंटिंग शुरू करें और तीसरी डिजिट हमारी आ गई। क्लियर। तो जहाँ पे एक नंबर होगा तो लेफ्ट का आ जाएगा, जहाँ पे दो नंबर हुए तो सेकंड वाला आ जाएगा, जहाँ पे तीन नंबर हुए तो तीसरा आ जाएगा। सिंपल एंटर प्रेस करा देंगे। यहाँ पे आर्गूमेंट के अंदर हमने ज़्यादा आर्गूमेंट दिए हैं, कहाँ पे दिए हैं, यहाँ पे हमने लेफ्ट की ब्रैकेट क्लोज नहीं करी है, लेफ्ट की ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज होगी, राइट। एंटर प्रेस करा देते हैं। देखो पहला नंबर इसने उठाया, पहला नहीं उठाएगा, यहाँ पे दो नंबर तो सेकंड नंबर उठाएगा, है ना। पहला कहाँ पे उठाएगा, जहाँ पे सिर्फ सिंगल नंबर होगा। इसको यहीं तक लेते हैं। देखो यहाँ पे हमारे पास सिंग, सिंगल नंबर है तो यहाँ तक उठाया, जहाँ पे डबल नंबर थे तो डबल उठाया, जहाँ पे तीन नंबर थे वहाँ पे देखो इसने तीसरा नंबर उठाया हुआ, राइट। तो अब यहाँ पे क्या होगा, सारे यूनिक नंबर आएंगे। अगर पहले डुप्लीकेट है तो पहले आएंगे ही आएंगे डुप्लीकेट, सेकंड भी डुप्लीकेट है तो फिर वो डुप्लीकेट नज़र आएगा। वरना क्या हो रहा है हमारे पास, अगर सेकंड यूनिक नंबर आ गया जिसमें अलग है तो सेकंड उठाएगा, जहाँ पे दो नंबर है तो।
तीन नंबर है तो तीसरा उठाएगा और जहाँ पे एक नंबर है तो एक ही उठाएगा। ये रिक्वायरमेंट भी क्लाइंट की क्लियर। अब रिक्वायरमेंट क्लाइंट की एक और देखो, लास्ट रिक्वायरमेंट कि भाई उसने इस प्रकार से एक एक नंबर तो ये उठा लिए। कहाँ से उठा लिए कि भाई पहला उठा लिया और दूसरा यूनिक नंबर उठा लिया, ठीक है। अब यदि तीसरा यूनिक नंबर हो तो क्लाइंट ये कह रहा है कि मेरे पास ये भी आए और ये भी आए, मेरे को दोनों चाहिए, दो नंबर मेरे को यहाँ पे चाहिए, चाहे चार हो चाहे एक हो चाहे तीन हो, यहाँ पे मेरे को दो नंबर चाहिए। पहला नंबर मेरे को चाहिए ही चाहिए, कोई भी एक यूनिक नंबर है दोनों में से तो, या तीसरा यूनिक है तो एक वो तीसरा और एक वो चाहिए, तो हमारे पास दोनों नंबर आ चुके। यहाँ तो पहले दो में से यूनिक आ गया और यहाँ पहले तीन में से यूनिक आ गया। अब हम इन दोनों को कॉन्कैट करा दें। सिंपली हम इस फॉर्मूले को कॉपी कराएंगे यहाँ से, कंट्रोल सी, और इसके अंदर हम यहाँ पे इसको कॉन्कैटिनेट करा देते हैं। फॉर्मूला बार के अंदर देखो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे एंड पर्सन, कोमा, फिर से एंड पर्सन और पेस्ट करा देंगे दूसरे फंक्शन को। तो दोनों फंक्शन हमारे यहाँ पे ऐड हो गए, हमारा काम यहाँ पे ख़त्म हो गया। इसको नीचे तक हम ड्रैग करा देते हैं, ये लीजिए, राइट। जहाँ पे ब्लैंक मिलेगा वहाँ पे देखो वैल्यू एरर आएगी, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू नहीं मिल रही, तो इसके लिए आप इफ एरर का यूज़ कर सकते हैं। तो जहाँ भी ब्लैंक होगा वहाँ पे वो एरर नहीं आएगी, वो सेल ब्लैंक ही रह जाएगा। तो यहाँ पे यदि आपके पास चार टाइप से रिक्वायरमेंट आ जाए कि यदि सिर्फ आपको एक ही नंबर चाहिए शुरू का, या फिर इन दो नंबर में से कोई भी यूनिक नंबर एक आ जाए, यदि दोनों सेम है तो पहले वाला आ ही जाए, अगर दूसरा अलग है तो दूसरा आ जाए, या फिर इस प्रकार से कि भी जहाँ पे सिंगल डिजिट है वो सिंगल आ जाए, उसके बाद दूसरा नंबर आए, और यदि जहाँ पे तीसरा है तो उस पर तीसरा आए, यानी कि आए एक ही नंबर, जहाँ पे एक नंबर है तो पहला आ जाए, जहाँ पे दो नंबर है तो दूसरा आ जाए, और तीन है तो तीसरा नंबर आ जाए। और ये चाहें कि तीनों में से दो नंबर हमको चाहिए ही चाहिए, यदि यहाँ पे एक नंबर है तो उसका डुप्लीकेट दो नंबर नज़र आ जाए, या फिर दूसरा अलग है तो पहला और दूसरा आए, या फिर तीसरा अलग है तो पहला और तीसरा आ जाए। तो सारी रिक्वायरमेंट हमने एक ही फॉर्मूले से कर ली, सिंपल फॉर्मूला था। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स भी बहुत सारे लोगों की आती रहती है, तो इसको किस प्रकार से सोल्व करेंगे वो मैंने पूरी डिटेल से आपको यहाँ पे बता दिया है। इसी प्रकार की इस फाइल के अंदर बहुत सारी एरर्स हैं। यहाँ पे देखिए कुछ हमारे पास व्हीकल्स नंबर हैं, सब अलग-अलग टाइप से डले हुए हैं।
कहीं पे टाइम फॉर्मेट की प्रॉब्लम्स है, तो बहुत सारा डेटा क्लीन करना पड़ेगा। मैं ये सारे तरीके आसान तरीके से बताऊंगा, ये क्लीन कराना डेटा कैसे कैसे क्लीन कर देंगे हम डेटा को, तो लगातार हमारे साथ बने रहिएगा, राइट। आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।